Welcome in Zed Lab. इस वीडियो में हम लोग Geometry के बहुत ही इंपॉर्टेंट topic Circle के एंगल्स थ्योरम्स डिस्कस करेंगे। एंगल्स थ्योरम में हम लोग ये पांच थ्योरम पढ़ेंगे। यहाँ पर हमने इनलिस्ट कर रखा है। फर्स्ट थ्योरम है कि angle at centre will be two times angle at segment. कोई भी Circle है ऐसे, कोई भी एक जब हम कॉर्ड ड्रॉ करते हैं इस तरह से, तो हमने अपने पिछले वीडियो में देखा है कि जब हम लोग Circle को इंट्रोड्यूस कर रहे थे कि कोई भी कॉर्ड Circle को दो सेगमेंट में बांट देता है, डिवाइड कर देता है। जैसे यह एक सेगमेंट है और यह दूसरा सेगमेंट है, यह दूसरा सेगमेंट है। तो यह जो कॉर्ड है यह इस सेगमेंट में कितना Angle बनाएगा, तो आप कहीं पे भी, इसका मतलब यह है कि इस पूरे, ये जैसे मान लीजिए यह P और Q है, तो PQ से इस साइड में कहीं पे भी अगर एक पॉइंट लेंगे और इसके दोनों एंड को मिला देंगे ऐसे, तो यह जो Angle बना इसको कहते हैं Angle एट सेगमेंट, यह थीटा। और ये सेम होगा, इसको कहीं भी ऐसे पॉइंट लेंगे और इसको दोनों को मिलाएंगे, यह सेम होगा। तो इसको हम लोग बोलते हैं Angle एट सेगमेंट। तो कह रहा है कि angle at centre will be equal to two times angle at segment. तो कोई भी कॉर्ड, अब हम इसको Angle एट सेगमेंट समझ लिए, अब हम लोग देखेंगे कि इसका मतलब, थ्योरम का क्या मतलब है। कोई भी, देखिए, कोई भी Circle है, कोई भी Circle है ऐसे, अब हम एक कॉर्ड ड्रॉ करेंगे ऐसा, इसको, इसके दोनों एंड्स को हम सेंटर से मिला देंगे, तो यहाँ पे सेंटर पे कोई Angle बनेगा थीटा, ये ओ है। अब इसी का इस सेगमेंट पे, जिस साइड में सेंटर पे इसने Angle बनाया है यहाँ, अब यहाँ पे सेगमेंट लेंगे और इस सेगमेंट में कहीं पे भी कोई एक पॉइंट लेकर और इसको दोनों एंड से, कॉर्ड के दोनों एंड से मिलाएंगे। तो अगर यहाँ थीटा Angle बना है तो यहाँ देखेंगे थीटा बाई टू Angle बनेगा।
मतलब Angle एट सेंटर, कोई भी कॉर्ड है पी क्यू, या सेंटर पर जितना Angle बनाया उसका हाफ Angle सेगमेंट पे बनाया, मीन्स सेगमेंट पे जितना Angle बना उसमें टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेंटर पे जो Angle बन रहा है वह निकल जाएगा। Second theorem, angles in same segment are equal. जैसे हमने यहाँ डिस्कस किया कि कहीं पर भी ये जो पॉइंट आपका है, ये ए है या बी है, इसको इस सेगमेंट पे कहीं भी रख दीजिए, यहाँ रखिए, यहाँ रखिए, यहाँ रखिए, और इसके कॉर्ड के दोनों एंड को मिलाइए, वो Angle सेम बनेगा। तो इसको कहते हैं angles in same segment are equal. लेकिन अगर इस जो पी क्यू है उससे अगर आप इस साइड में दूसरे सेगमेंट में आ जाएंगे तो दूसरा Angle बनेगा, वो Angle इसके बराबर नहीं होगा क्योंकि सेगमेंट चेंज हो गया। Angle in a semi circle is perpendicular. इसका क्या मतलब है? यह देखिए, हम लोग देखे थे कि सेमी Circle का मतलब क्या होता है कि कोई भी डायमीटर जो होता है Circle को दो पार्ट में बांटता है, तो यह सेमी Circle हो गया। अब अगर हम इसको मान लीजिए आप पूरा Circle को मिला बना लीजिए, ऐसे बना लीजिए यह, तो यह जो हाफ है इसको यह सेगमेंट दो पार्ट में बांट रहा है। यह डायमीटर, ये मान लीजिए हमने लिख दिया पी क्यू, हम लोग जानते हैं कि डायमीटर भी एक कॉर्ड होता है जो सबसे बड़ा कॉर्ड होता है क्योंकि इसके दोनों एंड भी Circle पे हैं। अब देखिए ये डायमीटर सेंटर पे कितना Angle बना रहा है, यह Angle कितना बन रहा है, 180 डिग्री, 180 डिग्री बन रहा है। तो इसका मतलब कि इसके कोई भी पॉइंट लीजिए, यहाँ पे कहीं पे भी पॉइंट लीजिए एक, और इसके दोनों एज को ऐसे दो, दोनों एंड को मिला दीजिए, तो यह जो Angle बनेगा यह Angle 90 डिग्री बनेगा क्योंकि इसका आधा होगा। हम लोग जो फर्स्ट थ्योरम देखे हैं उससे अगर इसको कोरिलेट करिए तो सेंटर पे बना हुआ Angle का आधा हाफ Angle होगा जो सेगमेंट पे बनेगा, तो यह 90 डिग्री होगा। तो इसी को कहते हैं angles in a semi circle is perpendicular. हमेशा जो सेमी Circle होगा उसमें जो Angle बनेगा, जैसे कहीं पे भी आपको यह दिखा ऐसे, और एक कहीं पे भी ये जो पॉइंट है इसके ऐसे मिलाइए, और इसको ऐसे दोनों को मिलाइए तो यह Angle हमेशा 90 डिग्री बनेगा। उससे फर्क नहीं पड़ेगा कि यह पॉइंट इसमें कहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है। इसीलिए कहते हैं कि angle in a semi circle is perpendicular, मतलब परपेंडिकुलर मीन्स 90 डिग्री is, यहाँ हमने लिखा है परपेंडिकुलर मीन्स 90 डिग्री। यह तभी संभव होगा जब ये पी क्यू आपका डायमीटर है। Opposite angles of a cyclic quadrilateral are supplementary. ये हम लोग पीछे भी देख चुके हैं कि अगर यह मान लीजिए क्वाड, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का क्या मतलब है, जो चारों वॉर्टेक्स होते हैं, शीर्ष होते हैं, वो एक सर्किल पे होते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए ए बी सी डी, ये चारों वर्टेक्स एक सर्किल पे हैं। इसका मतलब ए बी सी डी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। तो इसका अपोजिट कहने का मतलब, जैसे मान लीजिए यह बी है और यह डी है, ये अपोजिट Angle है, तो angle B plus angle D हमेशा 180 डिग्री के बराबर होगा, क्योंकि अपोजिट Angle सप्लीमेंट्री होगा। उसी तरह Angle ए और ई या इंटरनल Angle सी, ये भी 180 डिग्री के बराबर होगा। तो यह हो गया, हमने थर्ड देख लिया, फोर्थ भी देख लिया। अब fifth, exterior angle will be equal to interior opposite angle. अब देखिए इंटीरियर अपोजिट Angle और एक्सटीरियर Angle, जैसे कोई भी ये बनाया हुआ है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, अब इसके एक साइड को हमने देखिए बढ़ा दिया, मान लीजिए ये डीसी को आप आगे बढ़ा दिए, इधर इधर बढ़ा दिए, तो इस बीसी साइड से आगे आने से एक या एक्सटीरियर Angle बन गया, थीटा एक एक्सटीरियर Angle बना, Angle बी सी अगर इधर ई लिख दीजिए, Angle B C E theta, ये एक एक्सटीरियर Angle हुआ। तो इसके कोरस्पॉन्डिंग इंटीरियर Angle क्या हुआ, यह कोरस्पॉन्डिंग इंटीरियर Angle हुआ। यह मान लीजिए कि यह कुछ भी है, अल्फा है, तो इसका, इसके लिए यह इंटीरियर Angle हुआ और इसका अपोजिट Angle कौन हुआ, ए। तो इसको कहते हैं इंटीरियर अपोजिट Angle. यह जो है interior opposite angle of Angle B C E, देखिए यह जो Angle है यह इंटीरियर अपोजिट Angle है बी सी ई का। अब हम लोग देखिए हमने यहाँ डायरेक्ट लिख दिया है कि अगर यह थीटा है तो यह हमेशा थीटा होगा, इस थ्योरम का यूज करके कि exterior angle, this exterior angle will always be equal to interior opposite angle, यह इस इंटीरियर, इस इंटीरियर Angle के अपोजिट, इसको कहते हैं इंटीरियर अपोजिट Angle के बराबर होगा। कैसे बराबर होगा देखिए, यहाँ पर इस पॉइंट पे सी पे, एट पॉइंट सी, यह स्ट्रेट लाइन है, D C E straight line है, इसलिए ये दोनों Angle, जब भी कोई स्ट्रेट लाइन होता है और इस पर ऐसे दो Angle, एक लाइन खींच दिया आपने, दो Angle बना, एक इधर और एक इधर, जैसे यहाँ बन रहा है ये थीटा और ये अल्फा, ये दोनों Angle नाइन्टी, ए, वन एट्टी होंगे स्ट्रेट लाइन पे हमेशा। तो इसलिए theta plus alpha will be 180 degree. और साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में हम लोगों ने यहाँ फोर्थ थ्योरम में देखा है कि अपोजिट जो एंगल्स होते हैं वो सप्लीमेंट्री होते हैं, इसलिए थीटा प्लस, थीटा प्लस नहीं, ये लिख दीजिए angle A plus alpha will be equal to 180 degree. अभी हम नहीं जानते हैं कि Angle ए थीटा के बराबर होगा, थ्योरम से हमने देख लिया, लेकिन अगर आप साबित करना चाहते हैं तो इसका मतलब यह दोनों बराबर है, तो angle A plus alpha is equal to theta plus alpha. ये देखिए अल्फा अल्फा कैंसिल, तो Angle ए आपका हो गया थीटा के बराबर। तो हमेशा जो एक्सटीरियर Angle होगा वह इंटीरियर Angle के अपोजिट, इसको बोलते हैं इंटीरियर अपोजिट Angle के बराबर होगा। आइए अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। इस प्रॉब्लम में देखिए दिया हुआ है कि एक Circle है, उस पे ए बी और सी, ए बी और सी तीन पॉइंट इस तरह से हैं such that angle subtended by the chord A B, ये देखिए ए बी एक कॉर्ड है, ये जो Angle बना रहा है और ए सी एट सेंटर जो Angle बना रहे हैं वो 90 डिग्री, ये इस तरह से जब 90 डिग्री कभी भी दिखाना होता है दो लाइन के बीच में तो हमेशा ऐसे करते हैं। तो देखिए ये 90 डिग्री लिख भी देता हूँ, मार्क किया हुआ है, तो ए बी 90 डिग्री बना रहा है और ए सी 110 डिग्री बना रहा है। यह जो Angle है जो ए सी बना रहा है सेंटर पे वो है 110 degree. Then angle B A C, तो हमें निकालना है यह Angle बी या ए सी, इस Angle को हम लोगों को निकालना है। अब देखिए Angle बी ए सी कौन कॉर्ड ये Circle पे है ए पॉइंट, तो अब आप देखिए कि जो Angle बी ए सी बना रहा है वो कौन सा कॉर्ड बना रहा है। तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए हम लोग ये जो दोनों पॉइंट हैं सी और बी, इसको ऐसे कनेक्ट कर देंगे। तो बी सी एक कॉर्ड है जो Angle बी ए सी बना रहा है, जो हम लोगों को निकालना है। तो यह सेंटर पे कितना Angle बना रहा है, ये देखिए सेंटर पे जो हमने थीटा लिखा है वो थीटा Angle बना रहा है। जब सी के दोनों, सी और बी दोनों पॉइंट को ओ से कनेक्ट कर दीजिए तो Angle थीटा बना रहा है, हमने यहाँ पे लिख दिया है। तो Angle थीटा सेंटर पे बना रहा है कॉर्ड बी सी, और बी ए सी जो Angle हमें निकालना है वो सेगमेंट पे बना रहा है। तो हम लोग जानते हैं कि सेगमेंट का Angle हमेशा सेंटर पे बनाए गए Angle का हाफ होता है, जैसा हमने पीछे थ्योरम में देखा। तो Angle B A C centre पे जो Angle थीटा बन रहा है उसका हाफ होगा। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और अगर इतना क्लियर हो गया तो अब देखिए सेंटर पे इस तरह का कुछ है, ये ऐसा है, ये ए इधर है, बी इधर है और सी इधर है, और यह Angle दिया हुआ है 90 डिग्री और यह Angle दिया हुआ है 110 डिग्री, और इसको हम लोगों ने मान लिया है थीटा। तो हम लोग जानते हैं कि सेंटर पे जो टोटल Angle बनता है वो 360 डिग्री बनता है। तो 110 90 प्लस थीटा, 110 प्लस 90 प्लस थीटा, ये 360 डिग्री के बराबर होगा। तो इसका मतलब थीटा कितना हो जाएगा, 360 माइनस 200, तो 160। और इसमें 2 से डिवाइड करिएगा इसको निकालने के लिए, तो थीटा बाई टू जो होगा वह हो जाएगा 160 बाई टू एटी डिग्री। यही चीज़ यहाँ किया हुआ है, देखिए थीटा के जगह पे एक स्टेप में लिख दिया हुआ है 360 डिग्री माइनस 110 प्लस 90, ये जैसे यहाँ से ये निकला, तो ये आपका आंसर हो गया जो ऑप्शन 2 में दिया हुआ है।
तो थ्योरम का यूज करके आप जो प्रॉब्लम्स बनाते हैं बहुत कम समय में बनता है, टाइम बहुत सेविंग होती है। और ऐसे प्रॉब्लम्स एग्जाम में बहुत इसीलिए पूछे जाते हैं कि एग्जामिनर आपका कॉन्सेप्ट चेक करना चाहते हैं। आइए दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है कि angle A O C is equal to forty degree इस फिगर में। यहाँ पे देखिए एक फिगर दिया हुआ है, ए बी सी तीन पॉइंट्स हैं जो Circle पे हैं, और ये जो Angle है ए ओ सी वह दिया हुआ है कि 140 डिग्री बनता है। तो हमसे पूछ रहा है Angle ए बी सी, इस Angle का वैल्यू। अब देखिए Angle A B C B जो है वह Circle पे है, एक सेगमेंट में है। तो Angle बी जो है, अगेन हम देखेंगे कि Angle बी को कौन सा सेगमेंट, कौन सा कॉर्ड बना रहा है। तो जो ए और सी जो दूसरे एंड हैं इनको आप कनेक्ट कर दें। तो जब ऐसे आप कनेक्ट करेंगे, ऐसे ऐसे, तो आपने क्या देखा कि ए सी जो कॉर्ड है वो Angle बी बना रहा है। अब ए सी कॉर्ड बी बना रहा है Angle, तो यह सेंटर पे कितना Angle बना रहा है? अब देखिए एसी कॉर्ड सेंटर पे 140 डिग्री बना रहा है। देख, इसको अच्छा से समझना बहुत ज़रूरी है, इसलिए हम अलग पहले ड्रॉ कर रहे हैं। ये देखिए हमारा एक कॉर्ड है, ये है ए और सी, और यह पॉइंट है ओ, ऐसे। अब यह जो कॉर्ड है ए सी, यह Angle यहाँ पे बना रहा है थीटा। अगर यह Angle थीटा है तो हम लोग जानते हैं कि इस सेगमेंट में इस एक कॉर्ड से जिस साइड में सेंटर है, ये इस साइड में, तो यहाँ पे देखिए आपने इसका यहाँ पर बनाया कि ये Angle थीटा बन रहा है। तो इस सेगमेंट में कहीं पे भी एक पॉइंट लेंगे आप, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ ले लिया और इसको ये दोनों से कनेक्ट कर दिया ऐसे, ऐसे, तो यह Angle जो बनता है, यह Angle बनता है थीटा बाई टू। लेकिन अगर आपको पॉइंट इस सेगमेंट में नहीं देके पॉइंट आपको दूसरा सेगमेंट में यहाँ दिया हुआ है, मान लीजिए यहाँ दिया हुआ है, तो ये Angle जो है ये दूसरा सेगमेंट में हो गया, सेम सेगमेंट में नहीं हुआ। यह जो कॉर्ड है यह इस Angle का हाफ नहीं होगा जैसा कि हमने देखा है। तो यह Angle क्या होगा, अब यह जो दूसरे साइड का Angle है, यह देखिए, यह जो Angle है इसका रिफ्लेक्स Angle है, इसको अगर हम अल्फा कहें तो यह Angle अल्फा बाई टू होगा, ऐसा होगा। तो इस चीज़ को अच्छा से समझना है कि यह Angle सेंटर पे बनाए गए Angle का हाफ नहीं होगा। सेंटर पे जो ये कॉर्ड बना रहा है उसका हाफ इस सेगमेंट का Angle है। तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे कि इस सेगमेंट में एक पॉइंट ड्रॉ कर दिए। देखिए इस सेगमेंट में हमने एक पॉइंट ले लिया ई। तो जैसे ही हमने ई लिया तो जो यहाँ पे थीटा बन रहा है वो इसका हाफ होगा। तो थीटा कितना हो गया, one forty by degree by two, seventy degree. और हम लोग जानते हैं कि अब ये ए बी सी और ई, यह क्या हो गया, यह एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन गया। तो angle E plus angle B will be 180 degree. तो इसलिए angle B will be equal to 180 degree minus theta, means 180 degree minus theta. हमने पहले देख लिया कि इसका हाफ होगा तो 70 डिग्री मीन्स 110 डिग्री। अब देखिए यहाँ पर आपका कॉन्सेप्ट टेस्ट करने के लिए एग्जामिनर ने इस Angle को सेंटर पे 140 डिग्री दिखा दिया है, ताकि जिसको कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर होगा वो क्या करेगा, वो इसको लिख देगा कि इसका हाफ है, जो गलत हो जाएगा। अब जैसे हमने यहाँ आपको बताया कि यह Angle इसका हाफ होगा, दूसरे साइड का जो Angle है उसका हाफ होगा, तो इसी प्रॉब्लम को आप उस पॉइंट उस तरह से भी बना सकते हैं कि अगर आपका सेंटर देखिए यह वो है, तो इस तरह से बन रहा है एक Angle, और यह दिया हुआ है 140, तो यह जो Angle है यह Angle कितना होगा, यह Angle होगा 360 माइनस 140 मीन्स 220, क्योंकि ये दोनों एंगल मिलके 360 होते हैं, तो यह एंगल हो गया 220। तो अगर यह 220 है तो एंगल बी कितना होगा? अगर इसको एंगल बी कितना होगा, एंगल बी जैसे कि हमने यहाँ पे आपको दिखाया कि इस दूसरे साइड का इस एंगल का हाफ होगा, तो 220 बाई 2 मीन्स 110 डिग्री होगा। तो इस तरह से एंगल्स थ्योरम को ठीक से समझना बहुत ज़रूरी है और इससे बहुत अधिक प्रॉब्लम एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्योंकि समय कम लेकिन बिल्कुल सही कॉन्सेप्ट की ज़रूरत इन प्रॉब्लम्स को करने के लिए होती है। Like this video if you do and please comment, share and subscribe. Good luck.